हेलो एवरीवन, अगर सर्दियों में आप अपनी रूखी सूखी त्वचा से परेशान हो चुके हैं, कलर कॉम्प्लेक्शन दिन प्रतिदिन डल होता जा रहा है, तो आज मैं आप सभी के साथ एक ऐसी होममेड क्रीम share करने जा रही हूँ जो ना सिर्फ आपके कलर कॉम्प्लेक्शन को ब्राइट करेगी बल्कि आपके फेस पे जो दाग धब्बे की प्रॉब्लम है, स्किन का कलर बहुत ज़्यादा डल हो चुका है, कहीं से बहुत ज़्यादा फेयर है और कहीं से बहुत ज़्यादा डार्क है, अक्सर ऐसा हो जाता है स्किन का जो कलर कॉम्प्लेक्शन है वो हमारा डिस्कलरेशन में बदल जाता है, तो ये प्रॉब्लम होती है। तो आज मैं आप सभी के साथ एक ऐसी होममेड क्रीम share करने जा रही हूँ जो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होने के साथ साथ बहुत ही ईजी तरीके से आप इसे तैयार कर सकते हैं। ये ना सिर्फ आपके चेहरे से दाग धब्बों को ख़त्म करेगी बल्कि आपके कलर कॉम्प्लेक्शन को भी ब्राइट करेगी और यकीन मानिए पिंपल्स के कितने भी पुराने से पुराने दाग हों उनको ये ख़त्म करेगी। स्किन को टाइटन अप करने के साथ साथ आपके स्किन पे जो रिंकल्स की प्रॉब्लम है ना उनसे भी ये फाइट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। लड़के और लड़कियां दोनों ही यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं इसे बोलूँगी अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, हर स्किन टाइप के लोग यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर स्किन ज़्यादा सेंसिटिव है तो बेस्ट टेस्ट करके इसे अप्लाई करें। हाथ और पैरों पे भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। जैसे होता क्या हमारे स्किन का कलर से, फेस के कलर से हाथ पैरों का कलर बहुत ज़्यादा डल पड़ जाता है, इसे आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके फेस पे झाइयों की प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए हम अपनी रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए जो हमें फर्स्ट इंग्रेडिएंट चाहिए, जो मेन है इसका, वो है ऑरेंज पील, संतरे के छिलके। हमें पूरे संतरे का यूज़ नहीं करना है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हमने संतरे के छिलकों का यूज़ किया। आप सभी जानते हैं कि हम संतरे के छिलके का पाउडर जो है यूज़ करते हैं काफ़ी रेमेडीज़ में और उनका रिज़ल्ट भी काफ़ी अच्छा होता है। संतरा जो होता है, संतरे के स्पेशली छिलके में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो पिंपल्स के दाग धब्बों को ख़त्म करता है। स्किन के कलर कॉम्प्लेक्शन को ब्राइट करने के लिए भी बहुत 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 ज़्यादा इफेक्टिव होता है। मैंने हमेशा आप लोगों के साथ बहुत सी ऐसी रेमेडी share की है जिसमें हमने संतरे के छिलके का पाउडर यूज़ किया है, लेकिन यहाँ पर आज हम संतरे के छिलके का यूज़ करने वाले हैं, वो भी एक क्रीम में, तो डेफिनेटली ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होने वाला है। तो इस तरीके से छोटे-छोटे पीस कर लेने हमको संतरे के छिलके का और इसे अच्छे तरीके से हमें एक मिक्सर में ग्राइंड कर लेना है, अच्छे तरीके से पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं मेरे पास जो मिक्सर है वो ईज़िली बिना वायर वगैरह के है, तो ईज़िली इसमें पिस जाएगा ये। और इसका जो हमें केवल और केवल जो है जूस चाहिए, जो इसका रस निकलेगा, इसका अर्क जो होता है ना, जो इसे पीसने के बाद आप जब रस निकालते हैं, अभी आप देखिएगा तो वो भी बिल्कुल ऐसा हो जाता है कि क्रीमी सा टेक्सचर हो जाता है। उससे भी अगर आप देखेंगे ना तो ऐसा लगेगा कि बिल्कुल बनी बनाई नेचुरल क्रीम है। इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने जो अपने संतरे के छिलके हैं वो अच्छे तरीके से पीस लिए हैं और अब एक स्ट्रेनर की हेल्प से, एक छलनी की हेल्प से हमें इसका जो अर्क है वो सेपरेट कर लेना है, निकाल लेना है। जो भी इसका जूस है वो हमें एक साइड निकाल कर रख लेना है। और ये बहुत ही ईजिली हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं कि बहुत ज़्यादा आपको मेहनत करने की ज़रूरत है, लेकिन इसका जो रिज़ल्ट है ना वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। इस क्रीम को आप बनाकर कितने दिन तक रख सकते हैं और कैसे यूज़ कर सकते हैं वो भी मैं आपको इस video में बताऊंगी, तो video एंड तक ज़रूर देखिएगा, ठीक है।
तो इसे अच्छे तरीके से प्रेस करेंगे तो निकल जाएगा इसका अर्क, आपको जितना भी मिले उतना आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो संतरों के छिलकों का यूज़ किया था तो करीब दो से तीन चम्मच ही हमें इसमें से अर्क निकला हुआ मिला है। और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, इसमें अभी मैंने कुछ भी मिक्स नहीं किया है और इसका टेक्सचर बिल्कुल क्रीमी सा रहता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और ये आपके स्किन पे ना आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम इसे स्टोर करने के लिए बना रहे हैं और इसका जो रिज़ल्ट है और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव करने के लिए हम इसमें कुछ चीज़ें यूज़ करेंगे। अगर आपके पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो आप इसको ऐसे भी अप्लाई कर सकते हो। आप देखेंगे कि दाग धब्बे ख़त्म हो जाए कुछ ही दिन यूज़ करने से, लेकिन हम इसे स्टोर करने के लिए बना रहे हैं, क्रीमी टेक्सचर देना है हमें और लंबे टाइम के लिए हमें इसे रखना है स्टोर करके। तो हम इसमें एलोवेरा जो जेल होता है वो मिक्स करेंगे। दो से तीन चम्मच हमने इसमें एलोवेरा जेल मिक्स किया है। सेकंड जो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वो है हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल यानी कि वर्जिन कोकोनट ऑयल जो है वो। इसमें किसी भी तरीके की मिलावट नहीं होती है। अगर आप चाहेंगे तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर आप लोग कमेंट करेंगे कि आप कौन सा कोकोनट ऑयल यूज़ करते हो, आप लोग हमेशा पूछते हो, तो ये वाला कोकोनट ऑयल आपको लेना है और इसमें वन पिंच ऑफ टर्मरिक यानी कि जो हल्दी होती है, कस्तूरी हल्दी ईज़िली आपको अमेज़ोन पे मिल जाएगी। अगर आप लोग रेमेडीज़ यूज़ करते हैं तो आप सभी ने देखा होगा कि जो कुकिंग वाली हल्दी होती है वो हमको यूज़ नहीं करनी होती है। हमें सिर्फ और सिर्फ जो वाइल्ड टर्मरिक होती है, कस्तूरी हल्दी होती है, वो यूज़ करनी होती है, या फिर हल्दी की जो गांठें हैं आती हैं वो आप घर पे पीस कर स्टोर करके रख सकते हैं, वो आप यूज़ कर सकते हैं। टर्मरिक जो होती है स्किन से दाग धब्बों को ख़त्म करने से और स्किन पे जो इन्फेक्शन की प्रॉब्लम होती है उसको भी दूर करती है। तो अब हमने इसे अच्छे तरीके से मिक्स किया, बट ये मिक्स नहीं हुआ क्योंकि इसमें हमने कोकोनट ऑयल यूज़ किया है और बाकी की चीज़ें मिक्स की हैं। तो हम डबल बॉयलर प्रोसेस यहाँ पे यूज़ करेंगे। अगर आप इस रेमेडी को कभी गर्मियों में बनाएंगे तो ईज़िली ये मिक्स हो जाएगी, लेकिन अभी सर्दियाँ चल रही हैं तो इसे मिक्स करने के लिए थोड़ा सा आपको एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे और इसे हम डबल बॉयलर की हेल्प से मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। ये भी दो मिनट में हो जाएगा।
तो आपको
इस रेमेडी को डायरेक्ट हीट पे नहीं रखना है। इस तरीके से एक पैन में पानी गर्म कर लीजिए और उस पर इस रेमेडी को कटोरी में रख दीजिए, अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाती है, कोई भी दिक्कत नहीं होती है। लेकिन डायरेक्ट हीट पे मत रखिएगा, नहीं तो ये रेमेडी आपकी जो है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगी, इसका कोई भी रिज़ल्ट आपको नहीं मिलेगा, बल्कि ये आपकी स्किन पर नुकसान भी कर सकती है। थोड़े से पेशेंस के साथ आपको इस रेमेडी को तैयार करना है, लेकिन है इतनी ज़्यादा इफेक्टिव ना कि बस मैं आपको बोल रही हूँ तो यूज़ ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हैं तो आप सभी जानते हैं कि मैं हमेशा ही आप लोगों के लिए ऐसी इफेक्टिव रेमेडीज़ लेकर आती हूँ जो वाकई आपके स्किन पे रिज़ल्ट दे। मैं डेली डेली video नहीं पोस्ट करती हूँ, जब भी मैं पोस्ट करती हूँ कोई भी video तो होते ही इतना इफेक्टिव है कि वो डेफिनेटली आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं और आप लोगों का फीडबैक भी मुझे मिलता रहता है। सो उन सभी के लिए दिल से thank you. और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलो। और इस रेमेडी को आप एक जार में स्टोर करके रख सकते हैं, किसी भी एयर टाइट कंटेनर में। आप इसे स्टोर करके बिल्कुल क्रीम की तरह रख सकते हैं और सात से पंद्रह दिन तक आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं। हर स्किन टाइप के लोग यूज़ कर सकते हैं, लड़के और लड़कियां भी लगा सकते हैं। बट हाँ, बच्चों को यूज़ मत कराइएगा। अगर आपकी घर में बच्चे हैं जिनकी एज बारह साल से तेरह साल से कम है तो उनको यूज़ ना कराएं, क्योंकि मैं हमेशा आप लोगों को बोलती हूँ कि बच्चों की स्किन गॉड गिफ्टेड होती है, वो पहले से ही इतनी सॉफ्ट होती है कि उस पर किसी भी तरीके की रेमेडी वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं होती है। प्रॉब्लम तो तब होती है जब हम टीन एज में आते हैं और हम बड़े होते जाते हैं, तब हमारे स्किन का जो ग्लो है, टेक्सचर है, वो धीरे धीरे कम होता जाता है। तो बच्चों के लिए नहीं है, हर एज ग्रुप के लोग बाकी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया बारह तेरह साल के बाद हर कोई यूज़ कर सकता है। ये आपके रिंकल्स की प्रॉब्लम को ख़त्म करेगी और आपके स्किन को ग्लोइंग एंड ब्राइट बनाएगी। बिल्कुल स्पॉटलेस स्किन आपकी हो सकती है अगर आप इसे रेगुलर यूज़ करते हैं तो। और फेस पे आप देख सकते हैं, आपको डेली रात में सोने से पहले अपने फेस को अच्छे तरीके से क्लीन कर कर इसे यूज़ करना है, फेस पे अप्लाई करना है। दो से तीन मिनट तक आप मसाज भी कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम यूज़ कीजिएगा तो पैच टेस्ट ज़रूर कीजिएगा और इसे इस तरीके से स्टोर करके रख लीजिए। फ्रिज में रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं अगर आपके यहाँ सर्दियाँ पड़ रही हैं तो। गर्मियों में हो सकता है आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखें, लेकिन सर्दियों में कोई भी ज़रूरत नहीं है। रूम टेम्परेचर में रखिए इस क्रीम को नॉर्मल क्रीम की तरह। ये आपके स्किन पे बहुत ही अच्छा रिजल्ट देने वाली क्रीम है और उम्मीद करती हूँ आज का video आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ इस रेमेडी को ज़रूर share कीजिएगा जिन लोगों से आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो। एंड सच बता।